गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स फ्रेंड्स सुबह के साढ़े दस बज रहा होगा और सबसे पहले मैं चढ़ा रही हूँ चाय। वैसे ऑलरेडी एक बार बेड टी हो चुकी है। आप सभी जानते हो कि एक बार मेरे यहाँ आँख खोलते ही चाय पी जाती है, मगर ये जो है नाश्ते के समय वाली चाय है और आज मैंने जो है Tejas को सुबह जो है दूध नहीं दिया था मॉर्निंग में तो मैंने सोचा कि चलो इस टाइम दे देते हैं। जैसे आप सभी जान रहे हो कि दो दिन से मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, फिर भी आ, मुझे उठना पड़ा। क्यों उठना पड़ा वो भी मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि मेरी तबीयत जैसे ही हल्की सी ठीक हुई, ठीक ही हुई थी, वैसे ही HUSBAND की तबीयत हो गई ख़राब। अब भाई घर में तो फिर कौन काम करेगा, कैसे काम चलेगा, बस यही सोच के मैंने हिम्मत की और काम करना शुरू कर दिया। और आप सभी जानते हो कि अगर हम लोग काम नहीं करेंगे तो फिर कैसे घर का काम चलेगा। एक छोटा से बच्चा भी है हमारे घर में, तो वो कैसे खाए पिएगा। तो बस यही हिम्मत सोच के मैंने काम करना शुरू कर दिया। तो आज मैं गोभी धुल रही हूँ इस समय और आप देख सकते हो, तो गोभी धुल के मैं रख दूँगी और जो है लंच या डिनर में मैं गोभी का ही कुछ बनाऊँगी। तो बस मैंने धुल के रख दी है और बस एक तरफ चाय और दूध चढ़ा हुआ है। और ये देखिए मैंने निकाल लिया है गाजर का हलवा, कल जो मैंने बनाया था बस वो निकाल लिया है।
तो हमारा नाश्ता हो चुका है और नाश्ते में पराठे और सब्ज़ी थी। बस थोड़ा सा हैवी नाश्ता किया है क्योंकि सबकी है तबीयत ख़राब, HUSBAND की भी आज तबीयत ख़राब हो गई। और जैसे आपको पता है कि मेरी भी तबीयत ख़राब थी दो दिन पहले, यानी खिचड़ी वाले दिन मेरी तबीयत बहुत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, जिसकी वजह से मुझे इंजेक्शन लगवाना पड़ा। तो अब पहले से बेटर है, मगर थोड़ी सी ख़राब है जिसे कह सकते हैं। अब मैं जा रही हूँ वीडियो को एडिट करने ताकि आपको टाइम टू टाइम वीडियो मिल सके। सोचिए कितनी मेहनत करते हैं, तबीयत ख़राब होने के बाद भी मैं सोचती हूँ कि आपको जो है टाइम टू टाइम वीडियो मिल पाए ताकि कोई भी शिकायत ना कर सके। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को एडिट करते हैं।
बस मैं वीडियो एडिट कर रही हूँ यहाँ पर और अक्सर करके मैं टैब में ही वीडियो एडिट करती हूँ, मगर मैंने सोचा कि आज चलो मोबाइल में वीडियो एडिट कर लेती हूँ, दोनों में इजी रहता है। और कंप्यूटर में अभी मैं एडिट करना नहीं सीखी हूँ तो इसलिए मुझे अभी नहीं आता है उसमें।
मैंने अपनी वीडियो एडिट कर ली है और पोस्ट भी कर दी है, आपको जल्दी ही मिल जाएगी। इस व्लॉग से पहले वो व्लॉग मिल जाएगा। तो इस समय जो मैं जा रही हूँ चाय गरम करने, उस समय चाय सबने पी थी, फिर HUSBAND को पीनी है क्योंकि उनकी भी तबीयत ख़राब हो गई है, तो उनको दोबारा चाय पीनी है। देखिए Tejas उधर बैठे हुए हैं और ये देखिए आपको दिख रहा होगा HUSBAND भी लेटे हैं। तो चलिए चलते हैं रूम में, सॉरी किचन में, और चलते हैं चाय गरम करते हैं।
हाँ चाय गरम करते हैं और इसको सेट करते हैं। अभी मेरे पास बहुत बहुत ज़्यादा काम है। आप, आपको कहीं मेरे चेहरे से लग रहा है कि मेरी तबीयत ख़राब थी? नहीं लग रहा है ना? ऐसा ही होता है मेरे साथ। चलिए, फटाफट चलिए, बना, गरम करते हैं चाय। इतना ठंडा हो रहा है, इतना ठंडा हो रहा है लखनऊ में। आपको क्या बताऊँ, अभी मैं आपको विंडो ओपन करके दिखाती हूँ। इतनी ठंडी ठंडी हवा आ रही है, आपको क्या बताऊँ, बहुत ठंडी हवा आ रही है। इसको बंद कर देते, नहीं तो मैं हो जाऊँगी फिर से बीमार। थोड़ी देर पहले मैंने चाय बनाई थी, फिर रखी हुई थी तो मैंने कहा कि चलो गर्म करके दे देते हैं। और आज Tejas से मैंने कहा, बेटा धनिया ले लो, सब्जी वाले भैया आए थे, उनसे कहा, इनसे कहा Tejas से कि धनिया ले लो पाँच रुपए की। तो उन्होंने देखिए कितनी सारी ले ली, पूरे जितने भी पैसे थे उनके हाथ में पंद्रह रुपए थे, पंद्रह रुपए की पूरी धनिया ले ली, इतनी सारी। अब इतनी सारी धनिया करूँगी कि मैं क्या, मैं सोच रही हूँ, देखती हूँ क्या क्या करूँगी, क्या बनाऊँगी। तो चाय मैंने निकाल ली है, चलिए देख के आते हैं। चाय लीजिए, उठिए। अब चाय फिर ठंडी हो जाएगी, रखी हुई है।
जो मैंने गोभी सुबह धुली थी तो मैंने सोचा कि चलो अब चलो इसका कुछ ना कुछ बनाते हैं। तो मैंने सोचा कुछ और था, मगर Tejas ने कुछ और बताया। आप गेस कर सकते हो कि इतनी बड़ी गोभी का मैं क्या बना सकती हूँ। मेरे ख्याल से 80 परसेंट लोगों के दिमाग में आया होगा गोभी के पराठे, क्योंकि ये मौसम ही ऐसा है गोभी के पराठे, मूली के पराठे खाने वाला।
आज मैं बनाने जा रही हूँ गोझा। विलेज में बहुत बनता है, विलेज स्टाइल में। पता नहीं कितने लोगों को पता है इस बारे में कि नहीं, मगर आपको सरल भाषा में मैं बता दूँ, इसे कहते हैं इंडियन मोमो भी आप कह सकते हो। Tejas तो इसका नाम इंडियन मोमो ही रखे हुए हैं। तो ये देखिए, उसके लिए मैंने गोभी को काट लिया है बारीक एकदम, घिसा नहीं है। तो ये देखिए, गोभी को मैंने जो है एकदम महीन काट लिया है। और उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पर लहसुन और प्याज।
आप देख सकते हो। इसको किस तरह से बनाना है, किस तरह से प्रिपरेशन करनी है, चलिए करते हैं और आपको बताते हैं। और Tejas का फेवरेट है और बहुत ज़बरदस्ती ये पीछे पड़ के मुझसे बनवा रहा है कि मम्मा बनाओ बनाओ, बहुत दिन से आपने नहीं बनाया है। और मैंने कहा भी था इससे कि मेरी तबीयत ख़राब है, कि लगा मम्मा अगर सही हो लग रहा हो तो बना दो। तो मैंने कहा चलो, हाँ बहुत अच्छे लग रहे हैं, तो चलिए बनाते हैं और इसकी रेसिपी आप सबके साथ शेयर करते हैं।
मेरे बाल देखो यहाँ पर कढ़ाई में देखिए मैंने जो है ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है और मैंने रिफाइंड लिया है। आप सरसों भी ले सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है आप कौन सा ऑयल लो, मगर ज़्यादा मत लीजिएगा। और गोभी को इसीलिए मैंने सुबह धुल दिया था ताकि गोभी में बिल्कुल भी पानी ना हो, नहीं तो आपका जो फिलिंग है ना वो अच्छी नहीं बनेगी। तो ये देख सकते हैं कितना सूखा सूखा है।
तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ उसमें लहसुन, हरा मिर्चा। तो देखिए हमारे लहसुन हो गए हल्के हल्के। अब इसमें जो कटी हुई गोभी थी भी थी वो डालेंगे।
अब हम डालेंगे इसके ऊपर से मसाले। तो ये है हल्दी, धनिया, मिर्चा, नमक और थोड़ा से गरम मसाला। सब मैंने मिक्स कर लिया है एक ही में। और अपने हिसाब से आपको कितना तीखा रखना है, किस हिसाब से रखना है मसाला, उस हिसाब से आप डाल सकते हो। तो मैंने डाल दिया, थोड़ा सा स्पाइसी होता है ये, तो इसलिए मैंने स्पाइसी की वजह से ज़्यादा मसाला डाला है। आप चाहो तो कम भी डाल सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है। और बस हमको इसको बहुत अच्छी तरह से मसालों को मिक्स कर देना है गोभी में। तो आप देख सकते हो मसाले बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो रहे हैं। और इसको जो है हमें मिक्स करने के बाद तीन से चार मिनट के लिए यूं ही ढक के रख देना है। तीन से दस मिनट भी हो जाए तो उसके बाद आप देखेंगे कि हमारी गोभी गल गई है। बहुत ज़्यादा गलनी नहीं चाहिए। उसके बाद एंड में हम डालेंगे इसमें हरी धनिया ढेर सारी। और Tejas ने आज ढेर सारी हरी धनिया ले भी ली थी बाई चांस, तो बस खूब सारी हरी धनिया डालेंगे हम लोग और इसको एक प्लेट में अलग निकाल कर रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है कलर इसका। अब उसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। हमने कढ़ाई नहीं धुली क्योंकि इसमें जो है मसाले का फ्लेवर है। और अब हम लेंगे एक बड़ी प्याज कटी हुई, उसमें थोड़े से लहसुन और अदरक और हरा मिर्चा। ज़्यादा नहीं लिया है मैंने, थोड़ा ही से लिया है। एक हरा मिर्चा लिया है, एक बड़ी प्याज ली है।
और अब इसमें हम वही मसाले डालेंगे जो मैंने पहले डाले थे, जैसे हल्दी, धनिया, मिर्चा और नमक। मैं डेढ़ चम्मच डाल रही हूँ, बस बहुत है डेढ़ चम्मच, क्योंकि फिलिंग में भी हमारा मसाला है। तो ये देखिए इस तरह से हमें करना है। अब हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ध्यान में रखनी है कि ये देखिए, ये है गोभी के पीछे वाला जो डंठल होती है मोटी-मोटी, वो है, उसको हमें रोक लेना है। इस तरह से मोटे-मोटे चॉप करने हैं जब हम गोभी काटते हैं। और एक आलू ले लिया, अगर आपके पास मटर हो तो मटर भी डाल सकते हो। अगर हमारे यहाँ गोभी और के पीछे की डंठल और ये डाला जाता है आलू, तो इसको डाल के हम अच्छी तरह से मसाले में मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है पानी। जितनी भी क्वांटिटी में आप पानी ऐड कर सको, कम से कम कढ़ाई मेरी बड़ी है तो उतने हिसाब से हम खूब ढेर सारा पानी ऐड करेंगे ताकि ये ऊपर तक के फिल हो जाए। तो इसको हम एक से दो खौल आने देंगे और इधर हम तैयार करेंगे छोटी सी पूड़ी आटा। आटा मैंने नॉर्मल साना है, जैसे हम लोग रोटी के लिए आटा सानते हैं सेम वैसा साना है। और छोटी सी पूड़ी बना ली है, आप देख सकते हो। अब वही फिलिंग लेंगे और इसको फिल करेंगे। आप देख सकते हो, आप अपने हिसाब से फिलिंग कर सकते हो, ज़्यादा कम जिस हिसाब से। और साइड्स में हम थोड़ा से पानी लगा देंगे ताकि ये अच्छी तरह से स्टिक हो जाए। तो ये देखिए, ये अच्छी तरह से स्टिक हो गई है, आप देख सकते हो। इस तरह से दबा दबा के हम लोग को करना है। इस तरह से दबाएंगे तो आराम से जैसे गुजिया बनती है सेम वैसा ही बनाना है। मगर गुजिया हम लोग काट के उसमें सांचे में डाल के बनाते हैं, मगर इस तरह से हम लोग को बनाना है हाथ से। और हाथ से इस तरह से बना बना के दबाते जाना है। और एक दो बार आप करोगे ना तो प्रैक्टिस आ जाएगी। और बस इस तरह से बना लेना है। देखिए, ये देखिए कितनी बढ़िया बन गई है। और इसी तरह से हम सारी बना लेंगे। देखिए मैं इस साइड बनाती जा रही हूँ। और फिलिंग आप पे डिपेंड करता है, आप ज़्यादा भरो कम भरो तो वो आप पे डिपेंड करता है। तो बस देखिए, अब ये जो पानी का जो खौल आ गया था उसमें हम ये जो है गुजिया को डाल देंगे। अभी मैं इसकी पहचान भी बताऊंगी कि ये कैसे पता चलेगा कि ये जो गोजा है पक गया है। और यूपी वाले इसको बहुत मन से खाते हैं, इसे कहते हैं भाई हमारे लखनऊ में तो बहुत खाया जाता है। तो ये देखिए, ये ऊपर जो है फूल के आ गए हैं, अपने आप ही ये जो है हल्के लाइट वेटेड हो जाएंगे और ऊपर आ जाएंगे। तो इसका मतलब है कि ये हो गया है, तब आप इसको निकाल सकते हो। तो ये देखिए हमारे गोझे बनके तैयार हैं और कितने यमी टेस्टी कलरफुल लग रहे हैं। जितने देखने में अच्छे लग रहे हैं उतने खाने में स्पाइसी लगते हैं, टेस्टी लगते हैं, यमी लगते हैं। चलिए Tejas को देते हैं।
तो Tejas खा रहे हैं गोजा, भाई खा लो। Tejas खा लो मन भर के, नहीं तो फिर मत कहना कि मम्मा ने खिलाया नहीं। खा लो।
क्या सबूत है?
हाँ सबूत है, इसीलिए सबूत।
मैं तो खा ही नहीं रहा ना मैं तो बैठा हूँ।
जल्दी खाओ जल्दी खाओ। बताओ कैसा बना है?
टेस्टी है।
हैं?
हम्म मज़ा।
इसकी फीलिंग दिखाओ फीलिंग दिखाओ। ये देखिए फीलिंग देखिए, आप देख सकते हो अंदर तक के कितनी बढ़िया यमी बनी है।
स्मोक निकल रहा।
हम्म। तो फ्रेंड्स मैं खा के बताने जा रही हूँ कैसा बना है। बहुत ही अच्छा बना स्पाइसी। भाई यूपी वालों को ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद है। और इसकी फीलिंग देखिए आप कितनी बढ़िया है, आप देख सकते हो।
इतने गर्म में कुछ कहने को नहीं है।
इंडियन मोमोज,
हाँ इंडियन मोमो।
इसको आप सॉस के साथ भी खा सकते हो।
नहीं ऐसे अच्छा लग रहा है।
फ्रेंड्स, हमारा खाना हो गया है और खाना खा के बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। बहुत दिनों बाद मैंने जो है गोजा बनाया था और इस मौसम में, सर्दियों में अगर गोजा नहीं बनाया तो क्या बनाया। वैसे आज का क्रेडिट Tejas को जाता है। क्यों Tejas?
जी हाँ।
ये देखिए चंपी हो रही है सर में, क्या कर रहे हो?
चांपी चांपी मारिस।
तो Tejas लेटे हुए हैं और जो है चंपी मालिश कर रहे हैं। <laughs> तो फ्रेंड्स, आज मैंने आप सबके साथ ये रेसिपी शेयर कर दी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो कमेंट्स बॉक्स में बता दीजिएगा। और हाँ, बहुत से लोगों के यहाँ इसका जो है कोई और नाम होता है गोजे का, और क्या-क्या नाम होता है प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा। मुझे तो पता है, देखते हैं कितने लोग गेस कर पाते हैं। अगर गेस कर लेते हो जिनका सही होगा उनका जो है नेम मैं अगले व्लॉग में ज़रूर लूँगी। तो फ्रेंड्स, आज के व्लॉग का एंड मैं यहीं करती हूँ। फिर मिलूँगी नेक्स्ट डे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।